इस वीटियो में दी हुई जानकारी इंटर्निट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते ह और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. TANUVA M4 Tablet ER दो दवाओं का मिश्रेन है जो टाइब 2 Diabetes Miletus के लोगों में high sugar level के स्तर को नियंतरित करता है. यह Diabetes की गंभीर जटिलताओं जैसे की किड्नी खराब होना और अंधपन को रोकने में मदद करता है और दिल का दौरा या स्ट्रोक होने की संभावना को भी कम कर सकता है. TANUVA M4 Tablet ER को अकेले या Diabetes की अन्य दवाओं के साथ दिया जा सकता है. सभी Diabetes दवाएं स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम के साथ इस्तेमाल करने पर अच्छी तरह से काम करती है. आपको जो डोज दी जाएगी वो आपकी कंडीशन, बलड शुकर लेवल और आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य दवाओं पर निर्भर करेगी. इसे भूजन के साथ लेने से पेट की खराबी की संभावना कम होती है. अधिक्तम लाब पाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से हर दिन एक तै समय पर ही लेना चाहिए और जब तक डॉक्टर सलाह न दे तब तक इसे लेना बंद नहीं करना चाहिए. ये आपके बलड शुकर लेवल को नियंतरित करता है और भविश्य में होने वाली गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है. इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशानिर देशों का गंभीरता से पालन करें. आपकी जीवन शेली डायबिटीज को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. डायरिया यानि की दस्थ, मिचली आना, उल्टी, पेट खराब होना, सिर्दर्द और गले में खराश आदी इस दवा से होने वाले आम साइड इफेक्ट हैं. अगर आप इंसुलिन या सलफोनिल्यूरिया जैसी डायबिटीज की अन्य दवाएं भी ले रहे हैं, तो संभव है कि साइड इफेक्ट के रूप में बलड शुगर लेवल लो, यानि की हाइपोगलाइसीमिया हो जाए. इसलिए आपको जानना होगा कि इसे कैसे पहचानना है और इसे कैसे निपटना है. ये दवा सभी के लिए उप्यूक्त नहीं है. यदि आपको किड्नी, लीवर या हिरदे रोग या अग्न्याशे की समस्या है, या यदि आप बहुत अधिक शराब पीते हैं, तो इसे लेन पहले से ले रही हैं. उसके बारे में डॉक्टर को बताएं जिससे आप सुनिश्चित हो सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है. आपको शराब पीने से परहिज करना चाहिए क्यूंकि यह ब्लड ग्लूकोस को कम करता है. आपके डॉक्टर इलाज शुरू करने से पह और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.